तो hey guys welcome to Dark Gamer और मुझे पता है वीडियो काफ़ी लेट आ रही है क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा लेजी हो गया हूँ और वीडियो अपलोड नहीं कर पाता डेली। तो इसके बारे में और कभी बात करेंगे, फ़िलहाल तो आज के टॉपिक के बारे में बात करते हैं। तो आज का टॉपिक है pokemon FireRed की बेस्ट टीम। तो आज मैं आपको pokemon FireRed की बेस्ट टीम के चीट कोड बताने वाला हूँ और सभी पोकेमॉन जो है जिम लीडर के अकॉर्डिंग है, जैसे कि फर्स्ट रॉक टाइप है तो उस पर सुपर इफेक्टिव होगा वाटर टाइप, तो इसी के अकॉर्डिंग मैंने सभी पोकेमॉन को चूज़ किया है। तो अभी मैं आपको उन सभी पोकेमॉन के नेम बताऊँगा और साथ ही साथ उनके चीट कोड बताऊंगा। आप इन सभी चीट कोड को यूज़ करके इजीली उन पोकेमॉन को गेट कर सकते हो और अपने एक बेस्ट टीम क्रिएट कर सकते हो। तो इस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी है, तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो बिना टाइम को वेस्ट किए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
Caught in the crossfire.
तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इस वाली टीम में मैंने किस किस पोकेमॉन को रखा है। तो सभी पोकेमॉन मैंने जिम लीडर के टाइप के अकॉर्डिंग चूज़ किए हैं। तो जैसे कि फर्स्ट जो जिम लीडर है वो है रॉक टाइप, तो उसके लिए मैंने चुना है एक वाटर टाइप पोकेमॉन जो कि है Gyrados. सेकंड है वाटर टाइप, उसके लिए मैंने चुना है एक इलेक्ट्रिक टाइप पोकेमॉन जो कि है Jolteon. फिर आता है थर्ड जिम लीडर जो कि है इलेक्ट्रिक टाइप, तो उसके लिए मैंने चूज़ किया है Onix को। उसके बाद आता है फोर्थ जिम लीडर जो कि है ग्रास टाइप, तो उसके लिए मैंने एक फायर टाइप पोकेमॉन चूज़ किया है जो कि है Arcanine. फिर उसके बाद आता है पॉइजन टाइप पोकेमॉन जो कि है फिफ्थ जिम लीडर, तो उसके लिए भी मैंने Arcanine को ही चूज़ किया है क्योंकि क्योंकि पॉइजन टाइप पे भी फायर टाइप अटैक काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। उसके बाद आता है सिक्स जिम लीडर जो कि है साइकिक टाइप, तो साइकिक टाइप पे ghost type Pokemon super effective होते हैं, तो गोस्ट टाइप पोकेमॉन के लिए मैंने चुना है Gengar को। उसके बाद आता है सेवेंथ जिम लीडर जो कि है फायर टाइप, तो फायर टाइप जिम लीडर के लिए जो सुपर इफेक्टिव जो होगा वो है वाटर टाइप पोकेमॉन, और वाटर टाइप पोकेमॉन में हमने पहले से ही Gyrados को चूज़ कर लिया है। तो उसके बाद आता है एट्थ जिम लीडर तो जो कि है ग्राउंड टाइप, तो उसके लिए भी एक वाटर टाइप पोकेमॉन चाहिए जो कि है Gyrados. और तो सबसे पहला पोकेमॉन जो है जिसको आपको चूज़ करना है वो है बल्बासौर, क्योंकि इस वाली टीम को मैंने बल्बासौर के अकॉर्डिंग चूज़ किया है। और अगर आपको चार्मेंडर के अकॉर्डिंग टीम चूज़ करनी है तो उसके लिए मैं पहले से ही एक वीडियो बना चुका हूँ और उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से उस वाली वीडियो को देख सकते हो। तो जो भी पोकेमॉन मैंने चूज़ किए हैं वो सभी मैंने आपको बता दिए हैं, तो इन सभी पोकेमॉन के चीट कोड आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और, और आपको एक डिस्क्रिप्शन में एक लिंक भी मिल जाएगी जहाँ से आप इन सभी चीट कोड को डाउनलोड कर सकते हो और डाउनलोड करने के बाद आप वहाँ से कॉपी करके इन सभी चीट कोड को यूज़ कर सकते हो। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कि इन सभी चीट कोड को कैसे यूज़ करना है।
तो गाइस चीट कोड को यूज़ करने से पहले आपको एक पेज सेव कर लेना है। तो मैं यहाँ पे एक पेज सेव कर लेता हूँ। उसके बाद आपको चीट कोड के सेक्शन में जाना है और आपको डिस्क्रिप्शन में दो मास्टर कोड मिलेंगे, एक Android के लिए है, एक आईओएस के लिए है। तो आईफोन वाले आईओएस वाला कोड यूज़ करेंगे और जो Android यूज़ करते हैं वो Android वाला कोड यूज़ करेंगे। तो आपको सबसे पहले तो किसी भी तो चीट कोड को ऐड करने के लिए आपको इस वाले ऐड वाले बटन पर टैप करना है और यहाँ से आप चीट कोड को ऐड कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको मास्टर कोड को इनेबल करना है और मास्टर कोड को इनेबल करने के बाद आपको किसी भी एक पोकेमॉन का चीट कोड इनेबल करना है। तो जैसे कि मैं अभी Onix का चीट कोड इनेबल कर देता हूँ। उसके बाद आपको बैक कर देना है और यहाँ पे जो ग्रास जो होती है आपको वहाँ पर आना है और वॉक करना है। तो अभी यहाँ पे जो है Onix आ चुका है। तो यहाँ पे Onix आ चुका है, आपको फाइट करनी नहीं है, मैं आपको Master Ball का चीट कोड दे दूँगा। तो आपको सीधे Master Ball को यूज़ करना है। तो आप ऐसे किसी भी पोकेमॉन को ईजिली कैच कर लोगे। तो ऐसे ही आपको सभी पोकेमॉन को कैच कर लेना है और आपकी यहाँ से टीम रेडी हो जाएगी और आपको सभी चीट कोड जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आपको चीट कोड डिस्क्रिप्शन में से कॉपी करने नहीं आते हैं तो आपको एक लिंक भी मिल जाएगी, आप वहाँ से इन सभी चीट कोड को डाउनलोड कर सकते हो और फिर डाउनलोड करने के बाद उन सभी चीट कोड को आप यूज़ कर सकते हो सिंपली कॉपी और पेस्ट करके। तो गाइज़ ये वाली टीम आपको कैसी लगी comment सेक्शन में ज़रूर बताना और वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thanks for watching.